हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है जीवनी और आत्मकथा में अंतर, और ये काफ़ी हेल्पफुल है स्टूडेंट। और तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है तो मात्र तीन अंतर आपको यहाँ पर तैयार करना है, चाहे आप नाइन्थ क्लास में हैं, टेंथ या इलेवंथ या ट्वेल्थ में है। हिंदी ग्रामर में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले जो भी हमने हिंदी ग्रामर की वीडियो अपलोड किए हैं वो आपको Shiv Coaching Classes पर प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, तो जा करके जरूर एक बार विजिट कीजिए और वहाँ पर जो भी है उसे आप तैयार कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आत्मकथा मतलब स्वयं का कथा, यानी कहने का मतलब प्यारे भाइयों, जो आत्मकथा होता है तो लेखक अपने जीवन के बारे में खुद लिखता है, यानी अपने जीवन में जो घटना हुई, घटित घटना, उसे खुद लिखता है। जबकि जीवनी स्टूडेंट किसी अन्य व्यक्ति के बारे में लिखा जाता है, ठीक है। जीवनी यानी जीवन परिचय, समझ रहे हैं ना। तो आत्म यानी अपनी कथा और जीवनी यानी किसी दूसरे के व्यक्ति के बारे में कथा, ओके। तो पहला डिफरेंस तो सिंपल है कि आत्मकथा में लेखक अपने स्वयं जीवन वृत्त के बारे में लिखता है, जो भी अपने जीवन में घटित घटना होता है उसका लिखता है। लेकिन जो जीवनी होता है इसमें लेखक जो है किसी अन्य व्यक्ति के बारे में जीवन में जो भी वृत्त घटित घटनाएं होती है उसके बारे में प्रस्तुत करता है। दूसरा, आत्मकथा में अनुभूति की गहराई होती है, मतलब अंदर की जो भी प्यारे भाइयों मार्मिक दृश्य या मार्मिक घटनाओं का वर्णन किया जाता है, इसलिए उसे अनुभूति का प्राप्त होती है। क्यों? क्योंकि खुद के बारे में लिखना होता है। जबकि जीवनी में स्टूडेंट विवरण और तथ्यों पर ध्यान रहता है। कहने का मतलब दूसरे व्यक्ति के बारे में जब आप खुद के बारे में यदि लिखेंगे तो आपके अंदर से हृदय से आवाज निकलेगी, यानी जो भी कथा लिखी जाएगी स्टूडेंट एकदम एकदम सत्य रहेगा और मार्मिक रहेगा। लेकिन जो जीवनी होता है किसी दूसरे के जीवन के आधार पर लिखा जाता है तो उतना इस पर अनुभूति नहीं होता, ना उतना अनुभूति की गहराई होती, मतलब उसके अंदर उतना मार्मिक दृश्य नहीं रहता स्टूडेंट, समझ रहे ना। तो विवरण और तथ्यों पर ध्यान दिया जाता है, ज्यादा से ज्यादा विवरण किया जाता है और किस किन तथ्यों पर उनके बारे में जीवन में घटित घटनाएं होती है उसके बारे में लिखा जाता है। और तीसरा आपका है आत्मकथा जो होता है कथात्मक शैली में लिखी जाती है, जबकि जीवनी जो है वर्णनात्मक शैली में लिखी जाती है। कथात्मक मतलब कथा आ, किसी भी, जैसे मान लीजिए आपके जीवन में जो भी घटना घटित हुआ है तो उसे कथन के रूप में और शॉर्टकट में लिखा जाता है, कहने का मतलब समझ लेना, मतलब थोड़ा सा सूक्ष्म होता है। लेकिन जीवनी होता है स्टूडेंट थोड़ा सा वर्णन होता है। दूसरे व्यक्ति के बारे में लिखना है तो आपको खुद पता है कि जब किसी दूसरे व्यक्ति के बारे में लिखा जाता है तो उतना तथ्य आपको पता भी नहीं रहता, उतना ज्ञान भी नहीं रहता, इसलिए उसे वर्णन किया जाता है। लेकिन अपना जो होता है कथात्मक शैली होता है और शॉर्ट होता है, ठीक है। तो ये हो गया स्टूडेंट आत्मकथा और जीवनी में आपका अंतर। और यदि चाहें तो आत्मकथा और जीवनी के लेखक ये हैं मुख्य रूप से, जैसे आत्मकथा मेरा जीवन प्रवाह है वियोगी हरि ने लिखा था, मेरा जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन अंत है, और मेरी असफलता बाबू गुलाब राय ने लिखा था। जीवनी में आप कलम का सिपाही अमृत राय ने लिखा था, आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर ने लिखा था, निराला की साहित्य है डॉक्टर रामविलास शर्मा ने लिखा था। तो ये हो गया प्यारे भाइयों हिंदी के कुछ मान लीजिए आत्मकथा और जीवनी के लेखक, तो इनको भी चाहे तो आप तैयार कर सकते हैं। छोटा सा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दें और प्लीज चैनल पर यदि नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं इसी प्रकार अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।